नमस्कार दोस्तों, रामपुर की सियासत में जाल बिछाने वाले आजम खान, जो करीब 10 बार विधायक रह चुके, यहां तक कि सपा की सत्ता के वक्त उन्हें डिप्टी सीएम भी कहा गया था, उन्हें पत्नी और बेटे समेत सात साल की सजा सुनाई जा चुकी है, जिसके बाद ये सवाल उठने लगा है कि अब आजम खान की सियासी विरासत को कौन संभालेगा, आखिर कौन होगा उनकी इस सत्ता का वारिस, आजम किसको सौंपेंगे अपनी सियासत की बागडोर। uttar pradesh में सपा की सरकार जाते ही आजम खान की मुश्किलें बढ़ गई थी। भाजपा सत्ता में आई और सपा नेता आजम खान के ऊपर करीब सौ से ज्यादा कानूनी कार्यवाही के मसले हो गए। भाजपा ने तो मानो मन ही बना लिया हो आजम खान की जड़ों को मिटाने का। तभी तो अब ऐसा फैसला उनके हिस्से में आया है कि वो ना तो खुद कानून की सजा से बच पाए और ना ही अपने परिवार को ही बचा पाए। इस सात साल की सजा के बाद तीनों ही किसी भी तरह का चुनाव का ना तो हिस्सा हो सकते हैं और ना ही अपना दमखम दिखाकर चुनाव लड़ पाएंगे। जिसके बाद सियासी गलियारों में अब ये सुगबुगाहट तेज है कि आखिर कौन आजम खान की इस बिछाई हुई सियासी बिसात को संभालेगा। आजम खान और उनके बेटे सहित बीवी को रामपुर की कोर्ट ने फर्जी बर्थ सर्टिफिकेट के मामले में सजा सुनाई, जिसके बाद आजम खान के राजनीतिक करियर पर ऐसी गाज गिरी है कि उनका राजनीति में वापस उठना मुश्किल है और सजा मिलने के बाद वो चुनाव नहीं लड़ सकते। तो बात यहीं अटकती है कि अब कौन होगा इस विरासत का मालिक। आजम खान ने अपने 45 साल से ज्यादा पुराने सियासी करियर को बनाने में जो मेहनत की है, उसे संभालने वाला आखिर कौन बचा। आपको बता दें कि आजम खान का एक बड़ा बेटा और बड़ी बहू भी है, लेकिन बड़े बेटे की राजनीति में कोई खास दिलचस्पी या सक्रियता नहीं रही है। और बात अगर बहू की करें तो आजम खान की उसे राजनीति में उतरने की परमिशन नहीं है। वो बड़ा बेटा जो राजनीति से फिलहाल के लिए दूर है, क्या उसे आजम खान अपनी इस विरासत को सौंपने का काम करेंगे या फिर आजम खान की इस सत्ता की विरासत खाली ही रह जाएगी? ये सोचने वाली बात है। हालांकि छोटा बेटा जिसे सजा हो चुकी है वो राजनीति में काफी दिलचस्पी रखता है। यही नहीं, वो पूर्व विधायक भी रह चुका है, लेकिन फिलहाल पिता के साथ उसे भी सजा का भुगतान करना होगा, तो आने वाले चुनावों में वो भी हिस्सा नहीं ले सकता। आपको क्या लगता है दोस्तों, कौन होगा आजम खान की सियासत का वारिस? हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आप ये खबर देख रहे हैं Bharat Ek Soch पर। मेरा नाम है शिखा पांडे। जय हिंद, जय भारत।